मिट्टी को पलटना क्यों जरूरी है, आज मैं इसी बात पर चर्चा करूँगा। जब हम खेती करते हैं उसमें हम हैरो करते हैं और हल चलाते हैं और मिट्टी भी पलटते हैं, और ये मिट्टी पलटने का काम हमको साल में एक बार करना चाहिए। अगर हम साल में एक बार नहीं कर पा रहे हैं तो दो या तीन साल में हमको जरूर मिट्टी को पलट देना चाहिए। और कितनी गहराई तक पलटना चाहिए और इसके क्या-क्या फायदे हैं, आज मैं इसी बात पे चर्चा करूँगा। और इसी प्रकार की चर्चा सुनने के लिए आप इस चैनल के प्लेलिस्ट है कृषि किसान, इस कृषि किसान में आप चर्चा सुनिए जिसमें मैं हिंदी में चर्चा करता हूं। और भी प्लेलिस्ट हैं जो एग्रीकल्चर के कोर्सेज से रिलेटेड हैं, बीएससी, एमएससी, पीएचडी के लिए बहुत हेल्पफुल हैं, आप उनको भी देख सकते हैं। लेकिन आप हिंदी में सुनने के लिए कृषि किसान को सुनिए। और ये किसान भाइयों के लिए मैंने अलग से प्लेलिस्ट बनाई है ताकि उनको खेती में ज्यादा से ज्यादा लाभ मिल सके। मैं डॉक्टर Amit Bhatnagar पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय में प्रोफेसर के पद पर कार्यरत हूं और मेरा ये प्रयास है कि किसानों तक सही, प्रमाणिक और वैज्ञानिक जानकारी पहुंचे ताकि उसका लाभ वो अपनी खेती में ले सकें। तो आज जो चर्चा है वो है मिट्टी को हमें क्यों पलटना चाहिए और हमें इसके क्या लाभ होते हैं। इसको मैं आपको एक चित्र के माध्यम से समझाने का प्रयास करता हूं तो इसको आपको ज्यादा समझ में आएगा। देखिए, ये जो हमारा खेत है और ये खेत की गहराई समझ लीजिए, हमारा खेत काफी गहरा है, लेकिन जो हम पौधे उगाते हैं, जो ये जड़ें रहती हैं, जो हमारी फसल रहती है, जो ये जड़ें तो काफी गहराई तक जाती हैं, एक मीटर तक भी जाती हैं, लेकिन जो ये जड़ें हैं, जो अधिकतर जड़ें हैं, जो अपना जो काम करती हैं, वो करीब पंद्रह सेंटीमीटर तक काम करती हैं, जिसे हम आ, मानते हैं कि ये आ, वो गहराई है जहां ज्यादा से ज्यादा पोषक तत्वों का अवशोषण होता है। और ये पंद्रह से बीस सेंटीमीटर मान लीजिए, पंद्रह से बीस सेंटीमीटर अधिकांशतः, हालांकि पच्चीस भी हो सकता है और तीस भी हो सकता है, लेकिन ये पंद्रह से बीस सेंटीमीटर तक की होती है, छह से आठ इंच हम मान सकते हैं, ये इतनी गहराई है जहां अधिकांशतः जड़ें होती हैं। यहीं से ये पोषक तत्वों को लेती हैं, यहीं से ये पानी लेती हैं। अगर पोषक तत्व यहाँ पे है तो इसका बहुत ज्यादा प्रभाव फसल पर नहीं पड़ता, पानी अगर यहाँ पे है तो उसका बहुत अधिक प्रभाव नहीं पड़ता। तो पोषक तत्व कहाँ होने चाहिए, वो इस जड़ क्षेत्र में होने चाहिए। तो यही हमारा पंद्रह से बीस सेंटीमीटर जड़ क्षेत्र है जहां पोषक तत्व भी हैं, पानी भी है और जड़ें भी हैं। और यहाँ की मिट्टी का सबसे ज्यादा प्रभाव फसल पर पड़ता है। नीचे की मिट्टी कैसी है इसका बहुत ज्यादा फसल प्रभाव नहीं पड़ता। ऊपर की पंद्रह से बीस सेंटीमीटर की, मतलब छह से आठ इंच की जो मिट्टी है ऊपर की, वो कैसी है उसका प्रभाव हमारे फसल उत्पादन पर पड़ता है। अब ये मान लीजिए एक सामान्य मिट्टी है जिसके ऊपर हम खाद दे रहे हैं, पानी दे रहे हैं, तो अब देखिए जो हम पानी देंगे वो कुछ पानी तो यहाँ रुकेगा और कुछ नीचा चला जाएगा। तो पानी का इस जड़ क्षेत्र में नमी का होना जरूरी है, यहाँ रुकना जरूरी है ताकि इस जड़ को मिलते रहे। इसी प्रकार से हम जो खाद देते हैं, गोबरी खाद दें या कोई उर्वरक डालें, वो यहाँ पे होना चाहिए। तो हम इसके लिए गोबरी खाद डालते हैं, उसको मिलाते हैं, कंपोस्ट डालते हैं, उसको हम हैरो से मिलाते हैं ताकि ये बना रहे। लेकिन पोषक तत्व पानी के साथ कुछ नीचे तक आ जाते हैं, कुछ इस गहराई तक आते हैं, कुछ नीचे तक चले जाते हैं, कुछ यहीं तक रहते हैं। तो जो अधिकांश पोषक तत्व हैं पानी के साथ इसी 6 से 8 इंच मतलब 15 से सेंटीमीटर तक रहते हैं। तो अब ये पोषक तत्व यहाँ धीरे-धीरे इकट्ठे होने लगते हैं, जो बारिश के पानी के साथ या सिंचाई के पानी के साथ नीचे बह करके आ गए हैं। कुछ जो नीचे तक आ जाते हैं और ये बाद में कैपिलरी राइज जो होती है, जो सूक्ष्म कणों के बीच में जो जगह होती है उससे जो पानी चलता है, केशिका जल जो चलता है, उससे ऊपर आ जाते हैं। तो इसका मतलब कि ये जो लेयर है, ये जो जगह है, यहाँ पे हमारे पोषक तत्व इकट्ठे होने लगते हैं 2-3 साल बाद। एक बात तो ये हुई। दूसरी बात ये हुई कि जो बहुवर्षीय घासें हैं जिनकी जड़ें बन जाती हैं, या जैसे मोथा है जिसकी गांठें बनती हैं, तो वो गांठें कहाँ रहती हैं? वो यहाँ पे जमीन में रहती हैं। मोटी मोटी जड़ें यहाँ पे रहती हैं। तो अब ये गांठें हैं, जड़ें हैं, ये नीचे हैं, तो ये यहाँ पे इकट्ठी होने लगती हैं और फिर घास की समस्या बढ़ने लगती है, क्योंकि हम जुताई यहाँ पे कर रहे हैं, ये कट भी जाती है, फिर से इसमें जड़ें निकल आती हैं। जैसे मोथा का अगर कट भी जाए, नीचे का जो गांठ है वो फिर से बन जाता है। इसी तरह से जो दूसरी घासें हैं जो बड़े बड़े जड़ों से फैलती हैं, जैसे सॉर्गम एलिफेंट्स वाली घास है, उसकी जो बड़ी सी रूट होती है, बड़ी सी जड़ होती है, कट जाए फिर से उसमें निकल आता है, तो ये यहाँ पे इकट्ठे होने लगते हैं। दूसरे प्रकार के जो, जो बीज से बनते हैं, जो घासें बनती हैं, उसका बीज कहाँ होता है, गिरता है, वो ऊपर की लेयर पे रहता है। तो अब देखिए जो घास की समस्या दो प्रकार से आ रही है। एक वो घास जिनका बीज जो बनता है वो ऊपर की लेयर में रहता है, ऊपर रहता है, ऊपर 5-10 सेंटीमीटर रहता है। जो जड़ों से फैलती है वो 10, 15, 20 सेंटीमीटर तक रहता है। तो घास की समस्या ऊपर भी है और नीचे भी है, और पोषक तत्व जो है धीरे धीरे नीचे की तरफ इकट्ठे हो रहे हैं। अब हमने क्या किया, इसको हमने पलट दिया, जो ये मिट्टी थी इसको हमने मिट्टी पलटने वाले हल से पलट दिया, तो ये मिट्टी क्या हुई, पलट गई। अब ये जो चीज थी ऊपर आ गई, ये चीज नीचे आ गई। तो मैं इसको ऐसे बना देता हूं कि अब आ, ये चीज ऊपर है, हम पलट देंगे, ये चीज ऊपर है और जो ऊपर वाली चीज थी वो नीचे आ गई। इस चित्र को ऐसे समझ लीजिए फिर से कि अब ये जो पलट दिया तो ये अब ऐसे हो गया चित्र, ये चित्र ऐसे हो जाएगी, मिट्टी जो नीचे थी वो ऊपर हो गई और ऊपर वाली नीचे हो गई। अब देखिए क्या होगा, स्थिति बदल गई। जो पोषक तत्व नीचे थे वो कहाँ है, ऊपर आ गए। जो मिट्टी की जो बीज ऊपर थे, जिनसे बीज घास बन रही थी, वो कहाँ गए, नीचे आ गए, यहाँ पे आ गए। वो अब वो अब यहाँ पे है, मिट्टी के नीचे दब गए। अब इनका अंकुरण बहुत मुश्किल से होगा क्योंकि बीज से पैदा हो रहे हैं तो बीज अंकुरण होते यही मर जाएंगे। और जो गांठें थी वो कहाँ आ गई, ऊपर आ गई। जो जड़ें थी वो ऊपर आई। अब जो सूरज की गर्मी पड़ेगी इससे ये क्या होंगी, सूख जाएंगी।
तो हमको दो तरह के बहुत अच्छे लाभ मिलते हैं। एक तो पोषक तत्व ऊपर आ गए, जो नीचे को बैठ रहे थे वो फिर से जड़ क्षेत्र में आ गए, नंबर एक। दूसरा, जो घास जो ऊपर वाले बीज थे जो जमते थे बार बार, वो नीचे आ गए, तो जो आ, हमारी हर सीजन में आती थी घास जो बीज से बनती थी वो कम हो जाएगी क्योंकि नीचे बीज दब गए। मोथा वाली फसलें या जड़ वाली फसलें जो जड़ों से फैलती है, जिसकी जड़ें जमीन में मिट्टी रहती है, वो ऊपर आ गई, वो धूप से सूख जाएगी। तो जब धूप से सूखेगी तो हमारी घास की समस्या भी कम होगी। तो पोषक तत्व भी हमारे फिर से आ गए जड़ क्षेत्र में, घास भी कम होने लगी। उसके बाद जो कीड़े जो होते हैं वो अपने अंडे नीचे देते हैं, उनकी सूंडियां नीचे रहती हैं जमीन के अंदर। तो जब हमने मिट्टी पलट दी तो अंडे जो थे कीड़े के और जो सूंडी थी वो कहाँ गई, ऊपर आ गई। तो ऊपर जब आ गई तो अब चिड़िया है या कोई दूसरे प्रकार के पक्षी हैं, उस अंडों को खा जाएंगे, उन कीड़ों को खा जाएंगे, लार्वा जो होते हैं उसको खा जाएंगे। सूरज की गर्मी पड़ेगी उसको भी वो खत्म हो जाएंगे सूरज की गर्मी से। तो कीड़ों की जो समस्या बनी थी वो भी कुछ कम होगी, पूरी तरह तो खत्म नहीं होगी लेकिन कुछ कम हो जाएगी। तो हमारा जो मिट्टी पलटने का जो काम है वो इसलिए हमको कहाँ करना चाहिए, गर्मी में करना चाहिए जब तेज धूप हो। तो इससे हमें क्या होगा कि तो नीचे तत्व ऊपर आए, घास पलट गई, नीचे दब गए बीज तो घास कम निकलेगी, जो नीचे जो बज, जो हमारी जड़ें फैली रहती थी वो ऊपर आ गई, वो खत्म हो जाएंगी गर्मी से। फिर हमारे कीड़े के जो अंडे थे, लार्वा थे, वो खत्म हुआ। उसका जब मिट्टी हम पलटते हैं तो इसकी संरचना में सुधार होता है। तो मिट्टी पलटते हैं, ढेले बनते हैं, टूटते हैं, तो बारिश का पानी है वो अच्छा जाता है, वायु संचार बढ़ता है और मिट्टी की जल धारण क्षमता भी बढ़ती है। तो वायु संचार बढ़ेगा, जल धारण क्षमता बढ़ेगी, तो इसके अंदर जो सूक्ष्म जीव है उनकी सक्रियता भी बढ़ेगी, उनकी एक्टिविटी बढ़ेगी। जब सूक्ष्म जीव बढ़ेंगे तो अपना काम अच्छा करेंगे, और जब काम अच्छा करेंगे तो पोषक तत्वों को ज्यादा उपलब्ध कराएंगे। उसके अंदर जो सक्रियता होती है सूक्ष्म जीवों की बहुत प्रकार की होती है, पौधों हर तरह से फायदा पहुंचाती है। तो सूक्ष्म जीवों की सक्रियता बढ़ने से पौधों को भी फायदा पहुंचता है। तो ये हर प्रकार से हमको फायदा होता है, इसमें नुकसान नहीं होता है। इसलिए आपको गर्मियों के दिनों में मिट्टी पलट देनी चाहिए, जिससे आपकी पोषक तत्व भी बने रहें, घास की समस्या भी कम हो जाएगी और उत्पादकता हमको फिर अच्छी मिलेगी। तो ये काम हमको गर्मी वाले दिनों में करना चाहिए ताकि सूरज की तेज गर्मी का प्रभाव उसके अंडों पे पड़े कीड़ों के, और जो घास है उसको सूखने में भी वो सहायता करे और संरचना तो सुधरेगी। उसके बाद वायु संचार भी अच्छा होता है, तो मृदा के गुणों पर बड़ा अच्छा प्रभाव पड़ता है, उससे फसल भी हमारी अच्छी होती है। तो आज ये मैंने बताया कि हमको क्यों मिट्टी पलटनी चाहिए, उसके हमें क्या लाभ है। और 15 से 20 सेंटीमीटर की ऊपर की ही मिट्टी जो है हमारी बहुत काम की होती है, 6 से 8 इंच की, तो ज़्यादा से ज़्यादा 10 इंच की हम कह सकते हैं, वही उसको हमको पलटना चाहिए, उसको हमें फायदे मिलते हैं। तो इसी तरह की चर्चा सुनने के लिए आप कृषि किसान प्लेलिस्ट के लेक्चर को देखिए और इस प्रकार के वीडियो को और लोगों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी इन वीडियो का लाभ मिले और अपनी खेती में वो अच्छा उत्पादन ले सके। धन्यवाद।